नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, निकाय चुनाव से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूँ। जैसा कि आपको अवगत है, जब आप चुनाव कराने के लिए जाते हैं और जिस दिन चुनाव स्टार्ट होता है तो चुनाव स्टार्ट होने से पहले आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करना होता है और वो होता है मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति। पीठासीन अधिकारी को मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति करनी होती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति किस तरह से करें, क्या-क्या कंडीशन उसके लिए होती है और कौन सा फार्म आपको भरना है। और इसके साथ-साथ जब आप फार्म भरते हैं तो आपके सामने एक चीज़ आती है, कहीं पर उस फार्म में लिखा होता है मतदान अभिकर्ता और कहीं पर लिखा होता है निर्वाचन अभिकर्ता, जिसको लेकर हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति करनी है या निर्वाचन अभिकर्ता की नियुक्ति करना है, दोनों में क्या अंतर है, ये सब हम आज की वीडियो में विस्तार से जानेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति का कौन सा फॉर्म होता है। जैसे ही आप पीठासीन अधिकारी अपना सारा सामान वहाँ से प्राप्त करते हैं तो आपको कुछ फॉर्म मिलते हैं जिसको प्रारूप 10 भी कहते हैं और उस पर लिखा होता है मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति। इस तरह के आपको 10-20 फॉर्म जरूर मिलेंगे। तो यही फॉर्म होता है जिससे आपको मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति होती है। ये आपको मतदान शुरू होने से पहले करनी होती है। मतदान अभिकर्ता से मतलब है, मान लीजिए कोई चुनाव लड़ रहा है और उसके चुनाव की देखरेख आपके बूथ पर जो उसका प्रतिनिधि करेगा उसको कहते हैं मतदान अभिकर्ता। तो इस तरह का एक फॉर्म होता है। देखिए, ये मतदान अभिकर्ता का फॉर्म है और ये फॉर्म आपको मिलते हैं, 10-20 मिलते हैं। और ऐसा भी हो जाता है जो मतदान अभिकर्ता बनने के लिए आते हैं वो अपना फॉर्म अपने आप भी लेके आ सकते हैं, क्योंकि इस पर जो उम्मीदवार होता है उसके साइन होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति। देखिए, इसमें मतदान अभिकर्ता लिखा है और इस फॉर्म में ही नीचे निर्वाचन अभिकर्ता भी लिखा हुआ है। कहीं पर निर्वाचन अभिकर्ता लिखा है, कहीं पर मतदान अभिकर्ता लिखा हुआ है। इस फॉर्म में भी थोड़ी सी गड़बड़ है। देखिए, अब बताता हूं मैं मतदान अभिकर्ता क्या है, निर्वाचन अभिकर्ता क्या है। मतदान अभिकर्ता से मतलब है, मान लीजिए कोई चुनाव लड़ रहा है और उसके बूथ पर, उस बूथ पर जो उसकी देखरेख करेगा कोई फर्जी वोट ना डले तो वो उसका मतदान अभिकर्ता होगा। लेकिन क्या होता है, मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति करता है उम्मीदवार।
जब उम्मीदवार के साथ बहुत सारे बूथ होते हैं तो वो सभी बूथ पर मतदान अभिकर्ता की नियुक्ति नहीं कर पाता, सभी के फार्म पर साइन नहीं कर पाता, तो ऐसे में उसे अपना एक प्रतिनिधि चुनना होता है जो उसकी जगह उस फार्म पर साइन कर दे। तो जो प्रतिनिधि चुना जाता है उसको कहते हैं निर्वाचन अभिकर्ता। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, अगला कॉलम है यहाँ पर, उम्मीदवार ओब्लिक उम्मीदवार निर्वाचन अभिकर्ता के हस्ताक्षर। इस फार्म पर या तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका फार्म में दिया गया है, यहाँ पर या तो साइन होंगे उम्मीदवार के, उसके लिए आपको एक फॉर्म परफॉर्मा मिलता है, उम्मीदवार का नाम होता है, उसका चुनाव चिन्ह होता है और उसके हस्ताक्षर होते हैं, या उसके निर्वा-, उसका निर्वाचन अभिकर्ता अगर उसने बना रखे हैं तो निर्वाचन अभिकर्ता के नमूना साइन आपको मिलते हैं। तो उम्मीदवार भी साइन के भी साइन हो सकते हैं, उसके निर्वाचन अभिकर्ता के भी साइन हो सकते हैं, जिससे मतदान अभिकर्ता चुना जाएगा। तो उम्मीदवार और उम्मीदवार का निर्वाचन अभिकर्ता एक ही बात है, कोई भी उसको मतदान अभिकर्ता को बना सकता है। तो इसका काम होता है साइन करके देना उम्मीदवार को या उम्मीदवार के निर्वाचन अभिकर्ता को। यहाँ पर उसके साइन आपको मिलेंगे। इन साइन का मिलान आपको, जो आपको नमूना साइन दिए गए हैं, आपको एक पेज मिलेगा जिसमें नमूना साइन होंगे उम्मीदवार के और निर्वाचन अभिकर्ता के, उससे आपको मिलान करना है। और जब आप उसको फार्म दें तो उसे बता दें यहाँ पर आपको उससे साइन करवा के लेके आने हैं, या वे पहले से फार्म लेके आएंगे और फार्म लेके आने पर यहाँ पर उनके साइन होंगे। इस फार्म देखिए, ये फार्म है, इसमें यहाँ पर उसका फोटो लगेगा। देखिए इस जगह उसका फोटो आप लगा देंगे, दो फोटो आप उसको लेंगे, एक फोटो तो आपको यहाँ पर लगाना है, दूसरा फोटो जो उसको पास आप जारी करेंगे उस पर आपको लगाना है। तो दो फोटो उससे आपसे लेने हैं। उसके बाद यहाँ पर जनपद, यहाँ पर अपना जनपद लिख देंगे, जैसे मेरठ, मुजफ्फरनगर, जो भी आप लिखेंगे यहाँ पर जनपद लिखेंगे। नगरीय निकाय का नाम, नगरीय निकाय आपकी कोई नगर भी हो सकता है, जैसे मेरठ नगर भी हो सकता है, या मेरठ का कोई कस्बा हो सकता है जहाँ पर चुनाव हो रहा है। मान लीजिए दोराला है, आप यहाँ पे दोराला लिख दीजिए, जो भी है वहाँ आप लिख देंगे। उसकी वार्ड संख्या आप यहाँ पे नोट कर देंगे। मैं देखिए मैं, और यहाँ पर उसका नाम लिखेंगे जो भी आपका मतदान अभिकर्ता बन रहा है। मैं नगर निगम, यानी नगर निगम में आप चुनाव करा रहे हैं जहाँ पर ईवीएम से होगा, या नगर पालिका परिषद में करा रहे हैं, नगर पंचायत में करा रहे हैं, वहाँ पर आप टिक कर देंगे। मान लिया नगर पालिका परिषद में करा रहे हैं तो यहाँ पर आप टिक कर देंगे। नगर पालिका पंचायत के महापौर, अध्यक्ष, पार्षद, यानी किसके लिए आप बना रहे हैं, या तो आप अध्यक्ष के लिए बनाएंगे या सदस्य के लिए बनाएंगे, उसी पर आप टिक कर देंगे कि वार्ड संख्या, वार्ड संख्या जो भी होगी यहाँ पर वार्ड संख्या आप नोट कर देंगे। वार्ड संख्या से उम्मीदवार का निर्वाचन अभिकर्ता हूँ। यहाँ पर जो नाम आएगा, ये देखिए, ये जो नाम आएगा यहाँ पर इसमें कंफ्यूजन होता है थोड़ा सा, मैं यहाँ पर नाम जो आएगा वो मतदान अभिकर्ता का नहीं आएगा, यहाँ पर नाम आएगा उम्मीदवार का या उम्मीदवार के निर्वाचन अभिकर्ता का, जिसकी आपको साइन करने हैं, जिसके साइन करने हैं वहां पर इसका नाम आएगा, ये ध्यान रखना है। यानी मैं जो भी है, मान लीजिए एक उम्मीदवार है अमित नाम का और उसका निर्वाचन अभिकर्ता है कपिल, तो यानी अगर निर्वाचन अभिकर्ता के साइन आ रहे हैं आपके हो रहे हैं नीचे, तो वहां उसका नाम आएगा। देखिए देखिए निर्वाचन यहाँ पर जिसके भी साइन होंगे उम्मीदवार या निर्वाचन अभिकर्ता के, यहाँ पर जिसके भी साइन होंगे उसी का नाम यहाँ पर आएगा, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर जो साइन होंगे वही नाम यहाँ पे आएगा कि उसका मैं निर्वाचन अभिकर्ता हूँ, मैं उसका निर्वाचन अभिकर्ता हूँ, मैं या मतदान अंक संख्या वाले मतदान केंद्र के लिए नियत स्थान में हाजिर रहने के लिए श्री, यहाँ पर उसका नाम आएगा जिसको आप मतदान अभिकर्ता जो चुनाव करा रहा है, मतदान अभिकर्ता उसका निवासी, उसका गांव का नाम यहाँ पे आ जाएगा, जिसका फोटो चस्पा को मतदान अभिकर्ता के रूप में नियुक्त करता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, ये जो दूसरा कॉलम है यहाँ पर मतदान अभिकर्ता का नाम आएगा और जो पहला है यहाँ पर, यहाँ पर निर्वाचन अभिकर्ता का नाम आएगा या उम्मीदवार का नाम आएगा। नियुक्त करता हूँ, यहाँ पर स्थान लिखेंगे, यहाँ दिनांक लिखेंगे, यहाँ उसका जिसका उम्मीद साइन है वही नाम यहाँ पर आना है। ऐसा करने के बाद मैं ऐसे मतदान अभिकर्ता के रूप में कार्य करने के लिए सहमत हूँ। उसके बाद स्थान, दिनांक, और यहाँ पर जो इस फार्म में थोड़ी सी गड़बड़ है, देखिए इस फार्म में यहाँ निर्वाचन नहीं, यहाँ मतदान अभिकर्ता होगा, यहाँ होगा मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर, क्योंकि निर्वाचन अभिकर्ता के साइन तो यहाँ पर हो गए, यहाँ पर आएगा मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर, यहाँ पर उसके साइन करा लेंगे आप जिसे आपने मतदान अभिकर्ता बनाया। उसके बाद देखिए घोषणा करता हूँ, ये सब इसमें पढ़ ली है, सुनकर सुना दी है, यहाँ पर भी दोबारा से उसके साइन करवाएंगे मतदान अभिकर्ता के, क्योंकि निर्वाचन अभिकर्ता के एक ही जगह साइन होंगे, यहाँ पर भी मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर होंगे। और उसके बाद देखिए नीचे पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर होंगे, यहाँ पर उसका नाम होगा, मोहर होगी, इतना सब कुछ होगा इसमें। तो यही ध्यान रखना है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जो आपकी वोटर लिस्ट है जिसको आप मतदान अभिकर्ता बना रहे हैं, मतदान अभिकर्ता जिसको भी आप बना रहे हैं उसका नाम उस वोटर लिस्ट में होना चाहिए, उस वार्ड में उसका नाम होना चाहिए जिस वार्ड के लिए आप उसको बना रहे हैं। ये अध्यक्ष के लिए अलग बनेंगे, सदस्य के लिए आप अलग बनाएंगे, उनके लिफाफे भी शायद अलग होंगे, दोनों के अलग अलग लिफाफे, वैसे तो एक में ही चल जाएगा, एक में रख देंगे, लेकिन दोनों के लिए अलग अलग बनाएंगे और उसका उसमें नाम होना चाहिए। उसका आधार कार्ड लेंगे, आधार कार्ड की फोटो स्टेट स्टेट इसके साथ लगा देंगे, एक फ़ोटो या दो फोटो ले लेंगे, एक फ़ोटो इस पर लग जाएगा। और ये सब आपको असामाजिक लिफाफा नंबर जो दो होता है उसमें आपको रखना है ये सारे। और शुरू में ही आप बना लीजिए, सात बजे से पहले पहले आप बना लीजिए इनको, या कोशिश करें कि आप शाम को ही कहते हैं इन लोगों को कि आप जल्दी आ जाइए, शाम को इनके फार्म ले लें, क्योंकि सुबह को उतना टाइम नहीं होता, आपको मॉक पोल कराना होता है, दिखावटी मतदान करके दिखाना होता है, बक्सा खाली करके दिखाना होता है, काफ़ी काम होता है। तो मतदान अभिकर्ता का कार्य आप समय से ही पूरा कर लें। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और अगर इस वीडियो में कुछ कमी रह गई हो तो वो भी लिखें, और इसके साथ साथ कौन सी वीडियो और आपको आवश्यकता है ये भी आप कमेंट बॉक्स में लिखें। मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको चुनाव से पहले उपलब्ध करा दूं। आज धन्यवाद।